हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों, आपको बता दें जो अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां चीन और pakistan के समुद्री खतरों से निपटेगा अपना भारत। देश के तटों पर तैनात की जाएगी ब्रह्मोस मिसाइलें। बड़ी खबर बताएंगे दोस्तों, और साथ ही साथ बताएंगे जहां नेपाल में भारतीय सीमा तक फोर लेन हाईवे बनवा रहा China, एसएसबी ने बढ़ाई निगरानी, तैनात होंगे ड्रोन। साथ ही साथ बताएंगे जहां ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग फिर एक बार निकलकर सामने आई है। दोस्तों बताएंगे इस रेटिंग में PM Modi जी इस बार क्या टॉप पर बने हुए हैं या नहीं, और कितने नंबर पर हैं, कितने प्रतिशत पर है, सारी जानकारी दोस्तों बताने वाले हैं आपको। और साथ ही साथ जरूरी खबरें बताएंगे, नए नियम आपको तो हर तरह की जानकारी बताएंगे, तो बने रहेगा वीडियो के अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अपने भारतीय सेनाओं का जमकर समर्थन करते हैं और मानते हैं कि भारतीय सेना में वो शौर्य, ताकत, बल, क्षमता, पराक्रम है जो किसी अन्य देश की सेनाओं में नहीं है। तो इस वीडियो का भी कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हां, तो बात करते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की, जहां चीन और pakistan के समुद्री खतरों से निपटेगा अपना भारत। देश के तटों पर तैनात की जाएगी ब्रह्मोस मिसाइल। जी हां, पूर्व नौसेना प्रमुख वाइस एडमिरल सतीश एन घोरमोड़ ने कहा है कि भारतीय नौसेना हाल ही में स्वीकृत ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल से लैस मोबाइल कोस्टल बैटरी को तटीय इलाकों में तैनात किया जाएगा। इन बैटरी को समुद्री रणनीतिक स्थानों पर तैनात किया जाएगा ताकि पूर्व और पश्चिम दोनों ओर के खतरों को बेअसर किया जा सके। हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने मोबाइल कोस्टल मिसाइल बैटरियों को मंजूरी दी थी और इस संबंध में 30 मार्च को ब्रह्मोस एरोस्पेस कॉरपोरेशन के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए थे। अपनी सेवानिवृत्ति के एक दिन बाद एएनआई के साथ बातचीत में घोरमाड़े ने कहा कि हम अगली पीढ़ी की मोबाइल मिसाइल तटीय बैटरियों को रणनीतिक स्थानों पर तैनात करने में सक्षम होंगे ताकि पूर्व या पश्चिम से किसी भी खतरे की निगरानी की जा सके और उसे बेअसर किया जा सके। जी हां, आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ब्रह्मोस एरोस्पेस इनकी डिलीवरी 2027 से शुरू कर देगी और ये बैटरी दुनिया की सबसे तेज और घातक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों से लैस होगी। इससे इंडियन नेवी को बहु दिशात्मक समुद्री हमले में मदद मिलेगी। यानी कि दोस्तों नौसेना एक साथ जल, जमीन और हवा तीनों दिशाओं में हमला कर सकती है। इससे नौसेना की ताकत में बढ़ोतरी होगी। अगर आप भी मानते हैं कि जल्द से जल्द भारतीय सेनाओं को ये ब्रह्मोस मिसाइल मिल जाना चाहिए दोस्तों, तो comment में जय हिंद जय भारत लिखना मत भूलिएगा। बात करते हैं एक और बड़ी खबर की, जहां नेपाल में भारतीय सीमा तक फोर लेन बनवा रहा है China. एसएसबी ने बढ़ाई निगरानी, तैनात होंगे ड्रोन। बता दे भारत को चारों तरफ से घेरने की कोशिशों में लगे चीन की एक और करतूत उजागर हुई है। बड़ा खुलासा हुआ है, चीन भारत के पड़ोसी देश नेपाल में फोर लेन सड़क बनवा रहा है। विकास के नाम पर शुरू किया गया ये इंफ्रास्ट्रक्चर वर्क भारत के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि ये सड़क बिहार के सीमावर्ती इलाकों तक होगी और इसका इस्तेमाल बाद में भारत के खिलाफ किया जा सकता है। भारत के नजदीकी तमाम इलाकों में चीन के इंफ्रास्ट्रक्चर वर्क पर भारतीय एजेंसियों की नजर जमी हुई है। देश का सशस्त्र सीमा बल यानी सीमाई क्षेत्रों में टेक्निकल मॉनिटरिंग को और बेहतर करने में जुट गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नेपाल की भारत से लगती खुली सीमा चीन की गतिविधियों का शिकार हो सकती है, वहां से घुसपैठ का खतरा हो सकता है। दरअसल नेपाल की अकेले बिहार राज्य से ही 700 किलोमीटर से ज्यादा लंबी सीमा लगती है। इतनी लंबी सीमा की सुरक्षा बड़ा मुश्किल काम है, खासकर इसलिए क्योंकि यह सीमा कोसों दूर तक खुली पड़ी है। चीनी दखल के चलते ही नेपाल ने भारत पर अपनी जमीन दबाने का आरोप लगाया था। करीब पांच महीने पहले भारत अपने इलाके यानी सीतामढ़ी में सड़क बना रहा था, जिसके निर्माण पर नेपाली सुरक्षा बलों ने रोक लगवा दी थी। उसकी वजह नो मैंस लैंड विवाद बताया था। बहरहाल इस पर भारत अब बहुत बड़ी तैयारी कर रहा है। दोस्तों पता चला है कि भारत नेपाल की खुली सीमा के संवेदनशील हिस्सों में जल्द ही बहुत बड़ी संख्या में सीसीटीवी कैमरे और लाइट्स लगाए जाएंगे। सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी की ओर से डेटाबेस सॉफ्टवेयर के माध्यम से भी सीमा को सुरक्षा व्यवस्था को और मजबूत करने की योजना है। ड्रोन तैनात किए जाएंगे। चीनी दुष्प्रचार के खिलाफ रेडियो के माध्यम से भी मदद ली जा सकती है। जी हां दोस्तों, बात करते हैं एक और बड़ी खबर की, जहां ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग में PM Modi सबसे पसंदीदा लीडर छिहत्तर फीसदी के साथ टॉप पर फिर से बने हुए हैं PM Modi. जी हां, ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग में दुनिया के इक्कीस नेताओं को पीछे छोड़ भारत के प्रधानमंत्री इस बार भी टॉप पर हैं। दुनिया के नेताओं में सबसे अधिक अच्छा काम करने वाले राजनीतिज्ञ के तौर पर PM Modi को सबसे अधिक पसंद किया गया है। उनके बाद दूसरे नंबर पर मैक्सिको के राष्ट्रपति एंद्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रादोर है, तो तीसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज है। ये रेटिंग मार्च के आखिरी एक हफ्ते की है। जी हां, global leader approval L rating में 22 से लेकर 28 मार्च तक की रेटिंग में PM Modi को दुनिया के छिहत्तर फीसदी ने बेहतरीन राजनीतिज्ञ के तौर पर अप्रूवल दिया है। सौ फीसदी लोगों में से पांच फीसदी ने उनके बारे में कोई राय जाहिर नहीं की है, तो उन्हें उन्नीस फीसदी लोगों ने डिसअप्रूवल यानी नामंजूर किया है। उधर दूसरी तरफ मैक्सिको के राष्ट्रपति एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रादोर को इकसठ फीसदी लोगों ने अच्छे राजनेता के तौर पर पसंद किया है, तो वहीं चार फीसदी ने उनके बारे में कोई राय जाहिर नहीं की है। उन्हें चौंतीस फीसदी लोगों ने नापसंद किया है। तीसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज के एक अच्छे राजनेता के तौर पर पचपन फीसदी लोगों ने तारीफ किया है। जी हां दोस्तों, मोदी जी ने ब्रिटेन और अमेरिका के राष्ट्रपतियों को भी पीछे छोड़ दिया है, प्रधानमंत्रियों को भी पीछे छोड़ दिया है। PM Modi ने एक हफ्ते में पसंदीदा राजनेता के तौर पर अमेरिका के राष्ट्रपति Joe Biden, कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो जैसे मशहूर लीडर्स को पीछे छोड़ दिया है। अमेरिका के राष्ट्रपति Joe Biden इस अप्रूवल रेटिंग में इकतालीस प्रतिशत पसंद करने वालों के साथ छठे नंबर पर, तो वहीं जस्टिन ट्रूडो उनतालीस फीसदी के साथ सातवें नंबर पर हैं। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक चौंतीस फीसदी के साथ दसवें नंबर पर है। ऐसे में दोस्तों फिर एक बार PM Modi ji ने भारत का नाम रोशन कर दिया है दोस्तों।
और उन्होंने इस प्रकार से देश को चलाया है कि आज पूरा विश्व उनको सबसे बड़ा राजनीतिज्ञ और सबसे बड़ा नेता मान रहा है और सबसे बेहतरीन नेता मान रहा है। ऐसे में प्रधानमंत्री मोदी जी को इसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन आप लोग ज़रूर कह दीजिएगा। साथ ही साथ लॉन्ग लिव मोदी जी कहना मत भूलिएगा, भारी मात्रा में comment करिएगा दोस्तों। और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आज शेयर करिएगा ताकि हर किसी को पता चले PM Modi ji की ताकत एक प्रधानमंत्री के तौर पर पूरे विश्व में उजागर हो चुकी है। बात करें एक और खबर की, जहाँ पीओके ने बढ़ा दी pakistan की टेंशन। amit shah के प्रस्ताव के समर्थन में गूंजी विधानसभा। बता दें, आर्थिक हालात के बुरे दौर से गुजर रहा pakistan अपनी आवाम की माली हालत को सुधारने में नाकाम रहा है। अब धीरे धीरे pakistan अधिकृत कश्मीर यानी पीओके भी उसके लिए मुश्किलों का सबब बन गया है। हाल ही में पीओके की विधानसभा में कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद पाकिस्तानी पीएम शहबाज शरीफ के रातों की नींद उड़ जाएगी। पीओके के विधानसभा में कश्मीर से एक कॉरिडोर बनाने की मांग की गई है। ज़ाहिर है, कर्ज में डूबे pakistan के लिए इस तरह की मांग काफ़ी तकलीफ़ देने वाली है। पीओके की विधानसभा में उठी कॉरिडोर की मांग गृह मंत्री amit shah की तरफ़ से सुझाए गए कॉरिडोर से मिलता जुलता है। एक सप्ताह पहले उन्होंने पीओके में स्थित शारदा पीठ तक कॉरिडोर बनाने की बात कही थी। उन्होंने भरोसा जताया कि भारत सरकार इस दिशा में काम करेगी ताकि श्रद्धालुओं को शारदा पीठ के दर्शन का मौका मिल सके। पीओके विधानसभा ने एक गलियारा बनाने की मांग करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया जो पीओके के लोगों को केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और केंद्र शासित प्रदेश कश्मीर तक यात्रा करने की राह आसान करेगा। जी हाँ, प्रस्ताव एमएलएन द्वारा पारित किया गया था जो imran khan के नेतृत्व वाली पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ के करीबी संबंधों के लिए जाना जाता है। इस बारे में पीओके के विधानसभा के स्पीकर से बात की गई है और उनसे आवश्यक कदम उठाने का आग्रह किया गया है, जिसके बाद दोस्तों pakistan की नींद उड़ी हुई है। भारत में pakistan के पूर्व उच्चायुक्त रहे अब्दुल बासित आठ मिनट के वीडियो में इस कदम की निंदा करते हुए नज़र आए। इस दौरान वो स्थानीय सांसदों पर पीओके में शारदा पीठ मंदिर के लिए एक तीर्थ गलियारा बनाने की भारत की इच्छा को अप्रत्यक्ष रूप से मंजूरी देने का आरोप लगा रहे थे। बासित केंद्रीय गृह मंत्री amit shah का ज़िक्र कर रहे थे। amit shah ने 22 मार्च को कहा था कि सरकार करतारपुर कॉरिडोर की तर्ज पर शारदा पीठ खोलने के लिए आगे बढ़ेगी। बहरहाल, इधर से भारतीय गृह मंत्री amit shah जी ज़ोर लगा रहे हैं दोस्तों, उधर से पीओके के लोग भी अब भारत की तरफ़ आते नज़र आ रहे हैं और इस गलियारे को बनाने के लिए अपना समर्थन दिखा रहे हैं, जिसके बाद pakistan को तगड़ी वाली मिर्ची लगी है। बहरहाल, अब इस पर आपकी जो भी निजी राय हो दोस्तों, comment में लिखकर अवश्य बताइएगा पीओके को लेकर। साथ ही साथ बात करते हैं एक और बड़ी खबर की, जहाँ भारत चीन सीमा अब स्थिर। जी हाँ, आपातकालीन नियंत्रण की स्थिति खत्म, चीनी राजनयिक ने दे दिया बहुत बड़ा बयान। बता दे दोस्तों कैसे LOC पर नहीं चल पाई चीन की कोई बड़ी चालबाजी तो बैकफुट पर आया China. अब भारत के साथ रिश्ते सुधारने जैसी कर रहा बात। बता दे, वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी LOC पर तनाव के बीच चीन ने कहा है कि भारत के साथ उसके व्यापक द्विपक्षीय संबंध पटरी पर आ रहे हैं। चीन का कहना है कि वो भारत के साथ रिश्ते सुधारने को लेकर तेजी से काम कर रहा है। चीन के महावाणिज्य दूत झा लियो ने शनिवार को यह टिप्पणी की। उन्होंने भारत में चीनी दूतावास के मंत्री काउंसलर का स्वागत करते हुए कोलकाता में एक सभा को बताया कि चीन और भारत कुछ बहुराष्ट्रीय अवसरों पर एक साथ काफी अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। शंघाई सहयोग संगठन और जी ट्वेंटी समूह का जिक्र करते हुए झा लियो ने कहा कि चाहे वो एससीओ हो या जी ट्वेंटी सम्मेलन, इसके अलावा राष्ट्रपति जिनपिंग और प्रधानमंत्री मोदी भी बाली शिखर सम्मेलन के मौके पर मिले थे। मेरा मानना है कि उनके बीच शानदार बातचीत हुई। गति वापस आते देख हम बहुत खुश हैं। बता दें कि तनाव के बीच दोनों देश राजनयिक और सैन्य चैनलों के माध्यम से बातचीत जारी रखे हुए हैं। भारत में चीनी दूतावास के उप वाणिज्य दूत चेन जियान जुन ने शुक्रवार शाम पत्रकारों से कहा कि दो एशियाई दिग्गज कूटनीतिक और सैन्य माध्यमों से संपर्क बनाए हुए हैं और सीमा की स्थिति को सामान्य प्रबंधन और नियंत्रण में बदलने को आगे बढ़ावा दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा सीमा स्थिति समग्र रूप से अस्थिर है। भारतीय और चीनी सैनिक गत 9 दिसंबर को अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास भिड़ गए थे, जिसके परिणाम स्वरूप दोनों पक्षों के कुछ कर्मियों को मामूली चोटें आई थी। पूर्वी लद्दाख में दोनों पक्षों के बीच सीमा गतिरोध के मध्य संवेदनशील सेक्टर के यांग तसे के पास झड़प हुई। बहरहाल, क्या वाकई में चीन को अकल आ गई है दोस्तों, या फिर फिर से कोई बहुत बड़ी चाल चलने वाला है China, इसीलिए मीठी मीठी बात कह रहा है भारत से। आप क्या कहते हैं दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या China कभी अपने चाल से बाज आ सकता है? बात करें एक और बड़ी खबर की, जहां क्या ताकतवर संगठन नाटो का हिस्सा बनने वाला है अपना भारत। अमेरिकी ऑफिसर ने दिया बहुत बड़ा बयान। बता दें, दुनिया के 40 देशों के मिलिट्री वाले संगठन नाटो की ताकत को सभी जानते हैं। नॉर्थ अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो का सदस्य बनने को लेकर अमेरिका के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बहुत बड़ा बयान दिया है। इस अमेरिकी अधिकारी ने कहा है कि भारत को नाटो के लिए खुला न्योता है। नॉर्थ अटलांटिक संधि संगठन नाटो संगठन में भारत के इसमें शामिल होने को अमेरिका की स्थानीय प्रतिनिधि जूलियन स्मिथ ने इस पर पहली सार्वजनिक टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है कि गठबंधन भारत के साथ और ज्यादा बातचीत के लिए खुला है। मीडिया से चर्चा में स्मिथ ने इस बात की भी पुष्टि की है कि दिल्ली में आयोजित सालाना रायसीना डायलॉग्स के मौके पर नाटो और कुछ भारतीय अधिकारियों के बीच अनौपचारिक वार्ता हुई थी। जूलियन स्मिथ ने कहा कि रायसीना डायलॉग से इतर कुछ आदान प्रदान हुए हैं जो एक शुरुआत है और बातचीत को थोड़ा खोल दिया है। उन्होंने बताया है कि यह संदेश पहले भी भारत को दिया जा चुका है कि नाटो गठबंधन के तौर पर निश्चित रूप से भारत के साथ और ज्यादा करीब होना चाहता है। नाटो में इस समय 40 देश जुड़े हुए हैं। 4 और 5 अप्रैल को ब्रसेल्स में नाटो देशों के विदेश मंत्रियों की मीटिंग होनी है। इस मीटिंग में ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिण कोरिया और जापान को भी शामिल होने का आमंत्रण मिला है और हिंद प्रशांत क्षेत्र के ये चारों देश इस महागठबंधन के औपचारिक साझेदार हैं। ऐसे में दोस्तों, जिस प्रकार से अमेरिका आमंत्रित कर रहा है भारत को इस 40 देशों के नाटो में शामिल होने को लेकर और अपने सेनाओं को मजबूत बनाने को लेकर, तो दोस्तों क्या ऐसे में भारत को ये एक्सेप्ट करना चाहिए और भारत को इस ताकतवर संगठन नाटो का हिस्सा बनना चाहिए? आप लोग क्या कहते हैं दोस्तों, जवाब जरूर दीजिएगा। देखते हैं क्या कहती है भारत की जनता। साथ ही साथ दोस्तों बात करते हैं एक और बड़ी खबर की, जहां भारत रूस की दोस्ती को नजर लगाने वालों को करारा जवाब देंगे दोस्त putin चीख चीख कर कह रहा रूसी विदेश नीति का दस्तावेज। बता दें, रशिया और भारत की दोस्ती बहुत पुरानी है। यूक्रेन युद्ध की शुरुआत से भारत के ऊपर पूरी दुनिया ने रशिया की आलोचना का दबाव बनाया, लेकिन हर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत न्यूट्रल रहा। इन्हीं सब कारणों से रशिया लगातार भारत को सस्ती दर पर कच्चा तेल बेच रहा है। अब राष्ट्रपति व्लादिमीर putin की ओर से अनुमोदित रूसी विदेश नीति दस्तावेज में कहा गया है कि वो भारत के साथ विशेषाधिकार प्राप्त रणनीतिक साझेदारी का निर्माण करना जारी रखेंगे। इसके अलावा कहा गया है कि भारत के साथ रशिया पारस्परिक रूप से लाभकारी क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाएगा। ये दस्तावेज एक ऐसे समय में जारी किया गया है जब कुछ दिनों पहले चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने रशिया की यात्रा की थी। माना यह जा रहा था कि युद्ध के बीच इस यात्रा से रशिया का झुकाव चीन की ओर बढ़ेगा। दस्तावेज में यह भी कहा गया है कि रूस और भारत की दोस्ती के लिए खतरा बनने वाली ताकतों को जवाब देने के लिए रूस द्विपक्षीय व्यापार, निवेश और तकनीकी संबंधों को और भी बढ़ाएगा। इस दस्तावेज को तब मंजूरी दी गई है जब यूक्रेन युद्ध के कारण रशिया और अमेरिका के बीच भारी तनाव है। जी हां, आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि युद्ध के कारण अमेरिका ने रशिया पर कई प्रतिबंध लगा रखे हैं, तो वहीं सैन्य, आर्थिक और कूटनीतिक रूप से यूक्रेन की मदद कर रहा है। भारत ने अभी तक यूक्रेन पर हमले की निंदा नहीं की है। भारत का पक्ष है कि कूटनीतिक रूप से इस बातचीत के जरिए इसका हल निकालना चाहिए। दस्तावेज में कहा गया है कि एक बहुध्रुवीय दुनिया बनाने के लिए BRICS, SCO, CIS, EAEU, CSTO, RIC और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में रशिया मजबूत भागीदारी दिखाएगा। दस्तावेज के अलावा अधिकारियों का कहना है कि putin भारत में होने वाले एससीओ और जी ट्वेंटी सम्मेलन में हिस्सा ले सकते हैं। जी हां, साथ ही साथ दोस्तों बड़ी खबर आपको बता दें, जहां पर भारत और फिलीपींस की इस जुगलबंदी से सदमे में आया China. आखिर क्यों ड्रैगन हुआ परेशान? बता दें, चीन का दुश्मन फिलीपींस इन दिनों भारत के प्रमुख रक्षा साझेदारों के रूप में उभर रहा है। ये बात चीन को बेहद नागवार गुजर रही है। मगर इस दौरान शुक्रवार को नई दिल्ली में भारत और फिलीपींस के बीच चौथी संयुक्त रक्षा सहयोग समिति की अहम बैठक हुई है। इस बैठक में भारत और फिलीपींस ने द्विपक्षीय रक्षा सहयोग की समीक्षा करने के साथ ही साथ इन संबंधों को और अधिक गहराई तक ले जाने और उसे बढ़ाने के तरीकों पर लंबा विचार विमर्श किया है। भारत और फिलीपींस का मुख्य मकसद दक्षिण चीन सागर में बढ़ती चीन की दादागिरी को रोकना है, साथ ही अपने सीमावर्ती सुरक्षा को मजबूत करने में आपसी सहयोग बढ़ाना है। मगर ये बात चीन को बेहद नागवार गुजर रही है। दरअसल चीन की काफी सीमा फिलीपींस से भी मिलती है और ड्रैगन अपनी दादागिरी से इस देश को तनाव देता रहता है। इसीलिए फिलीपींस ने भारत के साथ द्विपक्षीय रक्षा सहयोग को लेकर महत्वपूर्ण कदम उठाया है। इससे ड्रैगन को परेशान होना लाजमी है। चौथी संयुक्त रक्षा सहयोग समिति की बैठक में दोनों पक्षों ने द्विपक्षीय रक्षा सहयोग की समीक्षा की और संबंधों को आगे बढ़ाने के तरीकों पर चर्चाएं की। बात करें दोस्तों एक और बड़ी खबर की, जहां शहबाज शरीफ ने शी जिनपिंग को दिया अल्टीमेटम, कहा pakistan में बिजनेस बंद करें चीनी लोग वरना मारे जा सकते हैं। जी हाँ, पूरी बात आपको बता दें, pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने साफ शब्दों में चीन से कह दिया है कि उसके लोग यहाँ बिजनेस करना बंद कर दें, अन्यथा उनकी जानें जा सकती हैं। शरीफ ने pakistan में व्यापार कर रहे सभी चीनियों को तत्काल अपने कारोबार को समेटने के लिए कहा है। मगर आप सोच रहे होंगे कि pakistan और चीन तो दोस्त हैं, फिर आखिर ऐसा क्या हो गया कि पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने चीन को ये अल्टीमेटम दे डाला? तो दोस्तों हम आपको पूरा मामला बताते हैं। pakistan की ओर से अचानक मिले इस अल्टीमेटम से चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग भी हैरान हो गए। pakistan के प्रधानमंत्री ने चीन को यह अल्टीमेटम यूं ही नहीं दिया है, बल्कि पिछले कुछ महीनों में चीन के कई नागरिक उनके देश में मारे जा चुके हैं। इसमें चीन के कई इंजीनियर, डॉक्टर और व्यापारी समेत अन्य नागरिक शामिल हैं। अब आपको बताते हैं कि चीन के इन नागरिकों को आखिर pakistan में निशाना कौन बना रहा है। तो दोस्तों बता दें, pakistan की सरकार के अनुसार विभिन्न आतंकी गुटों के निशाने पर चीनी नागरिक हैं। वे उन्हें लगातार टारगेट कर रहे हैं और उनकी जान को सबसे ज्यादा खतरा बना हुआ है। इसीलिए pakistan की सरकार ने चीनी नागरिकों को तत्काल अपने देश से कारोबार बंद करने को कहा है। बता दें कि pakistan में चीनी नागरिकों को निशाना बनाए जाने के पीछे एक खास मकसद भी है, वजह भी है। दरअसल pakistan के आतंकी संगठनों को लगता है कि चीनी नागरिकों की बढ़ती मौजूदगी की वजह से उनके समुदाय और इलाकों को खतरा है। वो आतंकियों के कारोबार पर भी असर डाल रहे हैं, इसीलिए आतंकी चीनी नागरिकों को चुन चुन कर मार रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें, जैसे ही शहबाज शरीफ ने China को ये अल्टीमेटम दिया, उसके बाद चीन जो है वो चिंता में पड़ चुका है और इसी की वजह से China pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर में चीन ने करीब 60 अरब डॉलर का निवेश किया है। बात करते हैं एक और बड़ी खबर की, जहां खालिस्तानी समर्थकों ने ऑस्ट्रेलिया में फिर भारतीय समुदाय को बनाया निशाना, वैशाखी कार्यक्रम में किया बहुत बड़ा हंगामा। जी हां, खालिस्तानी समर्थक ऑस्ट्रेलिया में लगातार भारतीय समुदाय के लोगों को निशाना बना रहा है। अब एडिलेड में खालिस्तानी समर्थकों ने भारतीय समुदाय के वैशाखी कार्यक्रम में जमकर हंगामा किया। एडिलेड में Punjab Australian Association South Australia Inc नामक संगठन की ओर से यह कार्यक्रम आयोजित किया गया था। भारतीय वाणिज्य दूतावास के अधिकारी मनीष गुप्ता इस कार्यक्रम में चीफ गेस्ट थे। खालिस्तानी समर्थकों ने कार्यक्रम शुरू होने से पहले ही आयोजन स्थलों के बाहर उत्पात मचाना शुरू कर दिया। ऑस्ट्रेलिया की मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार वैशाखी कार्यक्रम आयोजित करने के लिए खालिस्तानी समर्थकों ने ऑस्ट्रेलिया के एक हिंदू सिख जोड़े को कथित रूप से परेशान भी किया। बात करें अगली खबर की, जहां सऊदी भारत की खुफिया एजेंसियों के बीच हुआ ऐतिहासिक समझौता, खौफ में आ गया pakistan. जी हां दोस्तों, सही सुना आपने। बता दें, सऊदी अरब हमेशा मुश्किल में फंसे pakistan की मदद करता आया है, लेकिन अब जो खबर हम आपको बता रहे हैं दोस्तों वो पूर्ण रूप से अपोजिट है, उल्टा है। लेकिन सऊदी और भारत के बीच हुई इस डील ने pakistan को ही खौफ में डाल दिया है। यह डील pakistan के लिए मुसीबत बन सकती है। भारत की intelligence agency research and analysis wing बोले तो रॉ और सऊदी के बीच एक ऐतिहासिक समझौता हुआ है। इस समझौते के बाद आर को आतंकवाद पर नकेल कसने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी। इसे एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम करार दिया जा रहा है। जी हाँ, कुछ ही दिनों पहले इस समझौते को सऊदी कैबिनेट की मंजूरी मिली है। इस समझौते के बाद सऊदी अरब आतंकवाद की लड़ाई में खाड़ी देशों में भारत का सबसे बड़ा साथी बन जाएगा। जी हाँ, ऐसे में भारत के खुफिया एजेंसी आर डब्ल्यू रॉ को इसके लिए ऑल the best जरूर कह दीजिएगा। बात करते हैं अगली खबर की, जहां ताइवान अमेरिका की नजदीकी को लेकर बौखलाए चीन ने छोड़े 10 फाइटर जेट और मिलिट्री ड्रोन। बता दे ताइवान और अमेरिका की नजदीकी से चीन बौखला गया है। ताइवान की राष्ट्रपति तसाई इंगवेन न्यूयॉर्क पहुंची। उधर तिल मिलाए चीन के लड़ाकू विमानों ने ताइवान स्ट्रेट मीडियन लाइन को पार कर दिया। ताइवान के रक्षा मंत्रालय ने शनिवार को इसकी पुष्टि की है। मंत्रालय ने कहा है कि बीजिंग द्वीप के पास अपनी सैन्य गतिविधि जारी रखे हुए हैं। इसके अलावा पिछले 24 घंटे में ताइवान एरो स्पेस पर चीनी विमानों ने उड़ान भरी। 10 चीनी विमानों ने ताइवान स्ट्रेट की मध्य रेखा को पार किया। माना यह जा रहा है कि अमेरिका और ताइवान की बढ़ती दोस्ती के बदले चीन भड़ास निकाल रहा है। चीन का यह कदम अमेरिका और ताइवान को अपना कड़ा संदेश है। हाल ही में चीन ने अमेरिका को चेतावनी दी थी कि वो आग से ना खेलें। चीन की धमकी के बाद ताइवान की राष्ट्रपति तसाई इंगवेन न्यूयॉर्क पहुंच गई। जी हां, साथ ही साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां ईरान पर 700 करोड़ की उधारी भारतीय कंपनियों ने कहा पैसा दो फिर मिलेगा चावल। जी हां, मुद्रा वैल्यू में भारी गिरावट और उच्च महंगाई दर से करार है इस्लामिक देश ईरान को एक और तगड़ा झटका लगा है। भारत के चावल निर्यातक कंपनियों ने फैसला किया है कि बिना साख पत्र यानी लेटर ऑफ क्रेडिट या नकद के बिना ईरान को चावल नहीं भेजा जाएगा। ईरान विदेशी मुद्रा संकट और उच्च महंगाई दर से जूझ रहा है। महंगाई की वजह से रमजान में भी ईरानी नागरिक जरूरी सामान को पर्याप्त मात्रा में नहीं खरीद पा रहे हैं। महंगाई का आलम यह है कि लोग सामान खरीदने से पहले दुकानों के बीच कीमतों की तुलना कर रहे हैं। इसके बाद भी कई बार उन्हें यह फैसला लेना पड़ रहा है कि किस सामान के बिना इस सप्ताह गुजारा चलाया जा सकता है। ईटी की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय चावल निर्यातकों के लगभग 700 करोड़ रुपए ईरान पर बकाया है। मुद्रा संकट के कारण ईरान इस बकाया राशि का भुगतान नहीं कर पा रहा है और इसी वजह से भारतीय चावल निर्यातकों ने केवल साख पत्र या नकद पर ही ईरान को बासमती चावल भेजने का फैसला किया है। बात करें एक और खबर की दोस्तों, जहां pakistan में महंगाई ने तोड़े सभी रिकॉर्ड। 1965 के बाद मार्च में सबसे ऊपर रमजान में लोग 800 रुपए किलोग्राम नींबू खरीदने को मजबूर। जी हां, pakistan की आर्थिक स्थिति की हालत किसी से छिपी नहीं है। इस बीच pakistan के लिए एक और चिंता की खबर सामने आई है। pakistan में महंगाई ने अभी तक के सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। pakistan की सांख्यिकी ब्यूरो ने शनिवार को आंकड़े जारी किए, जिसमें बताया गया है कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की ओर से मापी गई मुद्रा स्फीति मार्च में पैंतीस दशमलव तीन सात फीसदी पर पहुंच गई है। यह वार्षिक आधार पर मार्च में अब तक की सबसे ज्यादा मुद्रास्फीति दर है। साथ ही साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां पोप फ्रांसिस को रोम के अस्पताल से मिली छुट्टी, कहा मैं अभी जिंदा हूं। बता दें ब्रोंकाइटिस के इलाज के बाद शनिवार यानी 1 अप्रैल को पोप फ्रांसिस अस्पताल से वापस वेटिकन लौट आए। उन्होंने अस्पताल से निकलने के बाद कहा कि मैं अभी भी जीवित हूं। वेटिकन ने बताया कि पोप फ्रांसिस को शनिवार को रोम के अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। छियासी वर्षीय पोप को फ्रांस में सांस लेने में कठिनाई की शिकायत के बाद बुधवार को रोम जेमेली अस्पताल लेकर जाया गया था। अस्पताल से छुट्टी मिलने के बाद पॉप फ्रांसिस अपनी कार से बाहर निकले। उन्होंने शुभचिंतकों का अभिवादन किया और वहां मौजूद पत्रकारों से बातचीत भी की और उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि मैं अभी जिंदा हूं। चलते हैं दोस्तों एक और खबर की तरफ, जहां पैन आधार कार्ड पर सरकार का सबसे बड़ा फैसला, सुकन्या पीपीएफ जैसी योजनाओं पर पड़ेगा असर। बता दें सुकन्या समृद्धि योजना और सार्वजनिक भविष्य निधि जैसी छोटी बचत योजना पर सरकार का एक अहम फैसला आया है। दरअसल सरकार ने इस तरह की डाकघर योजनाओं में निवेश करने के लिए पैन और आधार कार्ड को अनिवार्य कर दिया है। ऐसे में दोस्तों ये थी अब तक की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी भी अच्छी लगी तो इस वीडियो को भी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। तो मिलते हैं आपसे अगली बड़ी खबर में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद साथ देने के लिए, साथ बनने के लिए। जय हिंद जय भारत।